जहिन मित्रों प्रगसिल भारत की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज है 15 सितंबर दिन ब्रहस्पतिवार और आज एक बर फिर से हम गाजीपूर बलिया माजीघाट ग्रिन फेल्ड हाइवे की कुछ ताजी जानकारी के साथ आपके बिच प्रस्तूत हो रहे हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि ग्रिन फेल्ड हाइवे की भूमी अधिग्रहण की प्रक्रिया चल रही है और इसमें पहला बैनामा भी हो चुका है हाला कि बहुत सारे छेत्रों में कम रेट मिलने का विरोध निरंतर जारी है और पत्रक तथा ग्यापन देने का करम भी निरंतर जारी है तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कल कहां कहां पत्रक दिया गया और इसकी अपडेट क्या है भूमी अधिग्रहण की और जो बलिया में तहसिलदार महोदय के परमोशन के कारण मामला अटका हुआ था पेज फसा हुआ था जमी पहले चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा दीजिएगा और आल नोटिफिकेशन सेलेट कर लिजिएगा ताकि आने वाली किसी भी नई वीडियो की पहली नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके दोस्तों नमस्कार दोस्तों मैं हुतार की स्वर्चिंग अजीत और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल अजीत अंजली विल्कम बैक दोस्तों आप सभी वीवर्स और सब्सक्राइबर्स का एक बाद फिर से आत्मिक स्वागत है हमरे यूटूब चैनल अजीत अंजली में देखिए किसानों का धर्ना प्रदर्शन और ग्यापन देना पत्रत देना अपनी बातें कहना लगातार जारी है मैंने बताया था पिछली वीडियो में कि गाजीपूर में कई टीमों ने ग्यापन दिया है भूमी अधिगरण के रेस्ट से वो असंतुष्ट है और इतने कम रेट पर अपनी जमीने देने के लिए तयार नहीं है बहुत साली जगहें ऐसी हैं जहां पर आल्रेडी एनेच्याई के थ्रू ही जादा पैसा पहले मिल चुका है कि अपनी जमीनों का अधिक मूले पहले मिल चुका है तो अब हम कम मूले पर और महत्पून जगहों पर अपनी जमीने क्यों दे इसी तरीके की घटना हुई है मुहमदाबाद तहसील में और ग्रिन फिल्ड एक्स्प्रेस में में भूमी अद्ग्रहित के मुआउजे में बढ़ोतरी की अमांग को लेकर प्रधान बरेजी कास्तकारों के साथ SDM डाक्टर हरसिता तिवारी को पतरक सवपकर बताया कि शासन की अत्तोम हत्वाकांझ सी ग्रिन फिल्ड एक्सप्रेस्वे का निरमाण कराया जाना है इसके भूमी के अधिगरंड के लिए समाचार पत्रों में विग्यापन कराया गया है इसके बाद उन्हें जानकारी मिली कि उनकी जमीन ली जा रही है काया कि उन्हें राजस्वे लेखपाल से सूचना मिली कि उनको सासन की और से साथ लाग रुपए प्रतवीगा मुआउजा मिलेगा पताया कि यह मुआउजा करीब 6 वर्स पुर्व पुर्वांचल एक्स्प्रेस्वे की निर्माण के समय कास्तकारों को दिया गया था अब जमीन काफी महंगी हो गई है और समय भी बढ़ गया है अता उनकी जमीन का सरकिल रेट बढ़ा कर मुआउजा दिलाया जाए इस डियम ने कास्तकारों को उनके मांग को उच्चा अधिकारियों तक पहुँचाने का आस्वासन दिया पत्रक देने वालों में विनोत प्रधान अजय प्रधान विजय शंकर यादव और अभिमन्यू प्रधान आदी सामिल थे इसके अलावा दोस्तों ग्रीन फिल्ड एक्सप्रेसवे की जमीनों की खरीद पर एक बैठक भी होई है अधिकारियों के बीच और ग्रीन फिल्ड एक्सप्रेसवे की जमीनों की खरीद वा अन्य परक्रिया कर लेकर प्रसासनिक तयारियां तेज हो गई है बुद्धवार को सियारों की अधिक्सता में अधिकारियों की बैठक होई जिसमें खासकर 26 गाओं की कर निर्धारन को लेकर चैचावी होई बता दें कि ग्रीन फिल्ड एक्सप्रेसवे के निर्माण को लेकर पूरों में गजट किये गए जमीनों को राजपाल के नाम से क्रह किया जाना है हलांकि अभी तक कोई रजिस्टी नहीं हो सकी है बुद्धवार को सियारों की अजिताब होई बैठक में जमीनों की खरिद की प्रक्रिया तेज करने को लेकर अधिकारियों विचार भी मरस किया इसके अलावा हाल में गजट हुए 26 गाओं के करने दारन के प्रक्रिया को भी जल्द पूरा करने के लिए अधिकारियों ने विचार भी मरस किया बैठक में सियारो अनिल अगनहोत्तरी के अलावा इन्निचियाई के पीडी यूपीडा के अधिकारियों के साथ ही सेलो कुपेंदर सिंग महजूद रहे तो बैठक भी हो रही है और पत्रक भी दिये जा रहे हैं और इसी बीच बलिया सदर से एक नई सूचना आई है जो तहसिलदार का प्रमोशन हो चुका था और यह पेज फस गया था कि अब राश्टपत के द्वारा जो प्राधिकारी वन्यूक थे और उनके नाम से जो रजिस्ट्री होनी थी वह अब कैसे संभा हो पाएगी तो उस संबंध में यह सूचना आई है कि पूरो तहसिलदार सदानन सरोज ही पूरी कराएंगे रजिस्ट्री की प्रकिया उनका पद नाम अब बदल जाएगा आस्वासन मिला है कि रजिस्ट्री प्रकिया करा दी जाएगी शुरू गाजी पुर्बलिय माजी घाट ग्रीन फिल्ड एक्सप्रिस्वे प्रयोजना में फसे जमीन अधिग्रण के पेज को सुल्जाने की कवायत तेज हो गई है तैह हुआ है कि अब सदानन सरोज ही क्रय अधिकारी रहेंगे उनका स्रिफ पद नाम बदलेगा तहसिलार सदर से वर डिप्टिक कलेक्टर पद पर प्रणोत कर दिये गए हैं ऐसे में प्रसासन अब यूपीडा को पद नाम परिवर्तित करने के लिए प्रस्ताव भेजेगा फिलहाल पूरी प्रक्रिया में सैधान्तिक सहमती बन चुकी है बुद्धवार को परयोजना को लेकर सियारो अ आदी अधिकारी मौजूद रहे उन्होंने बताया कि डीम से इस समय विस्तार से चर्चा हुई है जमीन के पेज की चलते पर योजना विलम नहीं होनी चाहिए आस्वासन मिला है कि सिघ्री रजिष्ट्री प्रक्रिया सुरू करा दी जाएगी बता दें कि 36 गाउं की रजि कारे नियुक्त किये गए थे उन्हें राश्पत के नाम पर जमीनों की रजिष्ट्री करानी थे तो अब यह भी क्लियर हो चुका है कि बलिया सदर से सदारन सरोज ही रजिष्ट्री कराएंगे और उनका पद नाम बदल जाएगा उसकी साहमती मिलते ही यह कारे भी होने चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज पहले चैनल को सब्सक्राइब करके प्रेस कर दीजेगा ताकि आने वाली वीडियो के पहली नोट्स्पिकसन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके मिलते हैं फिर किसी अगली नई वीडियो में तब तक के लिए जय बहुत बहुत धरन्यवाद, बहुत बहुत आभार